चलें देखते हैं कि ये कैसी चाय बनाते हैं।
भाई इससे पहले कितनी दफ़ा चाय बना के दी तुमने?
रोज
अच्छी होती नहीं होती है?
रोज चाय बनाते हैं, रोज बनाते हैं चाय आप तो।
और आज की चाय ना स्पेशली यूट्यूब फैमिली के लिए भी है। सब मेरे हाथ की चाय पिए अपने अपने घर में बना के। <laughs>
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मेहरीन अब्बासी और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं mehreenabbasivlogs। तो आज है संडे मॉर्निंग हमारी और मैं यहाँ आपको दिखा रही हूँ कि मैंने नाश्ते में आज कुछ भी नहीं बनाया। बच्चे गए बाहर से और लेके आ गए कुछ अपने पसंद की चीज़ें। तो मैंने बोला चलो ठीक है चाय बनाते हैं, कभी-कभी ऐसा नाश्ता भी कर ही लेना चाहिए, हमेशा पराठे अंडे या पराठा सालन ही नाश्ता करते हैं। तो जहाँ बच्चे ले आए थे अपनी पसंद से, मैंने चाय बना ली थी। फिर हम लोगों ने नाश्ता वगैरह किया और इन्जॉय किया। बच्चों को ये चीज़ें मुझे लगता है बहुत पसंद हैं, पर गले में ख़राब और सारी चीज़ें जो हैं इसलिए कभी कभार ही देनी चाहिए। अच्छा, यहाँ मैं आपको बताती हूँ एक बहुत मज़ेदार, हम दोनों मियाँ बीवी ने आज बहुत गपशप की और बहुत हम लोगों ने कुछ चीज़ें देखी जिन पे हमने आपस में डिस्कशन किया कि हमें भी ये करनी चाहिए। अच्छा, यहाँ ऐसा हुआ कि मेरे मियाँ तो लेने के लिए अपने जा रहे थे बच्चों को सामान वगैरह लेने के लिए, कुछ के हफ्ते के लिए, चलो मैं तुम्हें लंच वगैरह ला के दे देता हूँ। तो यहाँ मैंने इनको रिक्वेस्ट की कि प्लीज़ ये चूज़ा भी ले जाएं, क्योंकि बिल्ली इसके पीछे बहुत दिनों से पड़ी हुई है और मेरी कभी भी आंख बची, दरवाज़ा खुला रह गया तो बिल्ली इसको ले जाएगी और देखें गुनाह मुझे मिलेगा। तो मेरे हस्बैंड मान गए फाइनली कि चलो ठीक है मैं ले जाता हूँ। तो ये तो चला गया हमारा चूज़ा, जो जिनके जिनका था उन्हीं के पास चला गया। तो बस यहाँ पे हमने खुशी खुशी इसको अलविदा किया, क्योंकि इसकी जान से बढ़ के तो नहीं है ना। यहाँ बच्चे चले गए अपने पापा के साथ कुछ अपना लंच वगैरह का सामान लेने, और मेरे हस्बैंड ने बोला कि कुछ नहीं पकाना, मैं बाहर से ले आऊँगा, परेशान नहीं हूँ, एक छुट्टी का दिन होता है, एंजॉय करो, मसला नहीं है। तो मैं भी यहाँ खुश हो गई थी कि चलें ठीक है, खाना पकाने की छुट्टी हो गई। अब मैं सोच रही थी कि मैं व्लॉग क्यों क्या बनाऊँ, क्योंकि कुछ डिफरेंट होना चाहिए। रोज़ाना आपको एक ही जैसी रूटीन दिखाऊंगी तो ऐसा ना हो कि आप लोग भी तंग हो जाएं। तो बस यहाँ ये लोग चले गए थे और ये देख लीजिए ये लोग वापस आ गए बहुत सारा सामान लेके, फ्रूट्स वगैरह लेके। तो फिर भी मैंने क्या किया, जल्दी जल्दी इनको समेटने की कोशिश करी और लेके आ गए थे बिरयानी। तो बस बच्चे तो खा के आए थे बाहर से ही, और फिर मैंने थोड़ी सी बिरयानी खाई, फिर रख दी क्योंकि मुझे अभी ज़रूरत नहीं थी। अच्छा, यहाँ मैं और मेरे मियाँ में डिस्कशन हो रहा था कि अभी हमने थोड़ी देर पहले देखा था Duckyy Bhaii का व्लॉग, जो उन्होंने अपनी टिंड करा ली, वो गंजे हो गए, तो उनके एक दिन में थ्री मिलियन व्यूज़ आ गए। तो मैंने अपने हस्बैंड के पीछे पड़ गई कि प्लीज़ आप ऐसा करें, बालों की कटिंग आप कराने जा रहे हैं, आज आप गंजे हो जाएं ताकि आप हम मेरे भी थ्री मिलियन व्यूज़ आ जाएं। तो मेरे हस्बैंड तो खैर हैरान ही हो गए कि या अल्लाह बेगम ने ये कौन सी फरमाइश कर दी है। फिर मैं खैर अपने मियाँ को मनाती रही। एंड में उन्होंने बोला नहीं यार ये बहुत मुश्किल है। और मेरे बच्चे तो सुबह से रो रहे थे कि मम्मा Duckyy Bhaii है ही नहीं, ये ये तो कोई और ही खलाई मखलूक लग रही है। मैंने बोला नहीं बेटा ये Duckyy Bhaii है, उनकी देखो मामा भी परेशान हो गई, उनकी बीवी भी परेशान हो गई, अपने शौहर को देख के, अपने बेटे को देख के। तो ये Duckyy Bhaii है। तो वो कह रहे थे नहीं हमें तो पुराने वाले Duckyy Bhaii अच्छे लगते हैं, ये क्यों आ गए, ये वाली वीडियो में तो मज़े का भी नहीं लग रही और हमें अच्छे भी नहीं लग रहे, वो पुराने वाले Duckyy Bhaii चाहिए हमें। तो बस यहाँ पे मैंने बोला चलो ठीक है बेटा, पुराने वाले Duckyy Bhaii चाहिए, आ जाएंगे बाल, आओ तुम अपने पापा के पीछे पड़ो, आओ उनको गंजा कराने के लिए भेजते हैं। खैर मियाँ ने तो बोला दिमाग ख़राब है भाई, मैं क्यों गंजा हूँ, वो Duckyy Bhaii है, वो एक दिन में गंजा होके थ्री मिलियन व्यूज़ ले सकते हैं, हम यहाँ गंजे क्या कुछ भी हो जाएं, <laughs> हम यहाँ अपनी वो किडनियाँ भी भेज दें तो भी कभी भी। मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली, अगर आप मेरी वीडियो पे अभी तक हैं तो एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए, क्योंकि आप लोग बहुत कंजूस हो गए हैं मुझे लाइक करने में। और मेरे वो पुराने सब्सक्राइबर्स कहाँ हैं जो मुझे कमेंट्स करते थे इतने और मुझे लाइक करते थे और मुझसे इतनी बातें करते थे, आजकल कल वो कहाँ हैं भाई, मुझे कोई कमेंट ही नहीं करता। तो अभी तक मेरी वीडियो पे जल्दी जल्दी लाइक कर दीजिए और चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। यहाँ मैं आपको बता रही थी कि मैं कुछ ग्रॉसरी की चीज़ें समेट रही थी और मैंने सोचा कि मैं अपनी यूट्यूब फैमिली से भी शेयर करती हूँ। तो फिर मेरे Husband ने बोला हमेशा एक ही जैसी चीज़ दिखाती रहोगी तो वो तुमसे बोर हो जाएंगे, कुछ अलग होना चाहिए। तो आज मैं ये दिखाता हूँ कि तुम कैसे अरेंज करती हो और कैसे मैनेज करती हो और पीछे तुम्हारे कितना मैस होता है, मैं वो दिखाता हूँ। तो बस यहाँ पे मैं आपको यही शेयर कर रही थी कि बस ये ब- <laughs> ये मेरा भतीजा है, ये आया है, इसने बोला कि मेरी मम्मा ने बनाए हैं केक, तो ये आपके लिए लेके आए। तो मैंने बोला चलो जब मैं व्लॉग बना ही रही हूँ तो तुम भी आ जाओ मेरे व्लॉग में। तो बस ये भी आ गया। फिर मैं अपनी हुरैन को पिला रही थी दवाई, जो कि वो आपको पता है बच्चे कितने चोर होते हैं दवाई पीने में, इधर से उधर भाग रही थी। और फिर मैंने अपने मियाँ को बोला कि आप मुझे ग्रॉसरी भी समेटने नहीं दे रहे, तो हम इतनी बड़ी वीडियो कैसे कंप्लीट करेंगे, आज मैंने कुछ ख़ास बनाई भी नहीं है, क्लिप्स भी नहीं लिए। तो उन्होंने बोला मसला नहीं है, मैं चाय बना रहा हूँ ना, तो चलो आओ गपशप करते हैं अपनी यूट्यूब फैमिली से, दिखाना कि मेरे मियाँ कैसे चाय बनाते हैं। तो मैंने बोला ये तो मैंने बहुत टाइम पहले भी दिखाया है कि मेरी, मेरे Husband मुझे रोज़ चाय बना के देते हैं जब मैं वॉक से आती हूँ, जब हम अकेले में बातें कर रहे होते हैं, बच्चे सो जाते हैं, हमारा अपना रिलैक्सिंग टाइम होता है, तो हम ऑफकोर्स चाय इंजॉय करते हैं। तो कहने लगे नहीं नहीं आज मैं बहुत अच्छी चाय बनाऊंगा और तुम आज ऐसा ही मेरे खातिर ऐसा व्लॉग बनाओ ताकि यूट्यूब फैमिली भी तुम्हारी कनेक्टेड रहे और उनको ये चीज़ें भी अच्छी लगे। एक ही जैसा तुम घर की सफाइयाँ सुथराइयाँ दिखाती रहोगी तो वो बोर ना हो जाएं। तो बस आज ये मेरे मियाँ की ख्वाहिश पे मेरे सामने ये आपके लिए रैंडम व्लॉग है मेरा। तो बस यहाँ हम डिस्कशन कर रहे थे, हंसी मजाक कर रहे थे, बच्चे माशाल्लाह बड़े हो गए हैं, वो टीवी इंजॉय कर रहे थे। अब ऐसा है कि हम लोगों के पास बहुत वक्त होता है हर चीज़ डिस्कस करने का, क्योंकि बच्चे अब हमें परेशान नहीं करते हैं, बच्चों की अपनी अपनी मसरूफियात हैं। तो इस टाइम मुझे लगता है कि ये अच्छा हुआ कि तीनों बच्चे एक साथ पैदा हो गए और एक एक साल के फ़र्क से ये लोग बड़े भी हो गए और अब हमें थोड़ा सा टाइम मिल जाता है। और फिर हुरैन को पकड़ के दवाई पिलाना मतलब एक बहुत मुश्किल टास्क है मेरे लिए कि मैं अकेले नहीं पिना इसको पिला सकती, और इतनी कमज़ोर हो गई है ये, ये बात ही नहीं सुन रही, क्योंकि खाना नहीं खाती तो चिड़चिड़ी भी हुई हुई है।
तो बस इसकी छोटी छोटी फरमाइशें होती हैं कि ये खाना है वो खाना है, पर खाती वाती कुछ नहीं है। तो बस यहाँ ये देख रही थी कि पापा आप क्या बना रहे हैं, तो मैंने बोला कुछ भी नहीं बना रहे, पापा सिर्फ मेरे किचन में <laughs> चले गए हैं और मेरा काम बढ़ा रहे हैं, क्योंकि किचन में जो एंट्री हो जाती है Husband की तो मतलब मैं कांपने लग जाती हूँ कि या अल्लाह मेरा किचन गया, मेरा किचन। क्योंकि चाय वहाँ से लेके पूरे काउंटर पे एक पे चम्मच होता है, एक पे छन्नी होती है, एक पे कप होते हैं, एक पे चाय होती है। मतलब अभी तो देखिएगा ये कितना मैस करेंगे। मैं इसीलिए तो घबराती हूँ कि आप किचन में मत आएँ, मैं खुद सफाई कर लूँगी, मैं खुद खाना पका के आपको दे दूँगी। देख लें यहाँ पे भी इन्होंने इतनी गंदगी की हुई थी और फिर मैं बड़ी मुश्किल से इनको मैंने किचन से बाहर निकाला। और अगर आपके Husband भी किचन में आके ऐसी ही गंदगी करते हैं तो मुझे लाजमी कमेंट करके बताइएगा। और यहाँ मैं पॉइंट आउट भी कर रही हूँ कि ये देख लें आप कितनी गंदगी कर रहे हैं, एक चाय भी आपसे सही नहीं डलती, जबकि असल बात यह है कि चाय की पतीली में कोई फॉल्ट है, वो तो मुझसे भी नहीं डलती कभी चाय सही हालत में। तो बस यह आज मेरा रैंडम व्लॉग था, रैंडम वीडियो थी। होप कि आपको अच्छी लगी हो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर कमेंट कीजिएगा और इसको वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले व्लॉग में और मुझे रखिएगा दुआओं में याद, आप भी हैं मेरे दुआओं में शामिल। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।